और मोस्ट प्रोबेबली मैं नेक्स्ट वीक में लूँगा test of unit one. Unit one क्योंकि ऑलमोस्ट कंप्लीट होने वाला है, तो नेक्स्ट वीक में मैं टेस्ट लूँगा। तो you all prepare well. If you are having any doubt you can ask me any time. Okay, तो कल हमने देखा था कि, अ, शॉटकी जंक्शंस क्या होता है, है ना? शॉटकी जंक्शन क्या होता है और कब होता है, ये हमने देखा था। अ, कोई बता पाएगा कि शॉटकी जंक्शन कब बनता है? अगर मैं पूछूँ कि, अ, मेटल के वर्क फंक्शन और सेमीकंडक्टर के वर्क फंक्शन में एक रिलेशन मैंने आप लोगों को बताया था कि, अ, फाई एम और फाई एस एम जो है, एस, अ, फाई सेमी जो हमने यहाँ पे दिया हुआ है, ये मेटल का वर्क फंक्शन है, ये सेमीकंडक्टर का वर्क फंक्शन है। तो कौन ज़्यादा बड़ा होगा तो we will get Schottky junction, and which one will be, uh, more than we will get ohmic junction. कोई बता पाएगा? एनीवन?
Function of semiconductor Schottky junction में।
हाँ बोलो, फिर से बोलो, फिर से।
वर्क फंक्शन ऑफ सेमीकंडक्टर ज्यादा।
ज़्यादा होगा।
सर मेटल का वर्क फंक्शन ज्यादा होगा।
यस करेक्ट, मेटल का वर्क फंक्शन जो है that will be more, तो हम, अ, वहाँ पे we will get a Schottky junction. और अगर सेमीकंडक्टर का मोर है तो we will get ohmic junction, है ना? मैंने आप लोगों को बताया था ये चीज़ कल। यहाँ देखो, है ना, Schottky junction, if phi m is greater than phi semi then we will get Schottky junction, and if phi m is less than phi semi then we will get ohmic junction. Okay, और कोई डाउट किसी को कुछ पूछना है तो पूछ सकते हो। ओके, तो कल हमने एक और चीज़ देखा था कि, अ, फॉरवर्ड बायस और रिवर्स बायस में इसको कैसे हम यूज़ करेंगे। तो हम इसमें देखा था कि जनरली हम जो हमारा सेमीकंडक्टर है उस पर हम देखते हैं कि उस पर हमने क्या वोल्टेज अप्लाई किया है, तो वो फॉरवर्ड बायस है या रिवर्स बायस है। तो अगर एन टाइप का सेमीकंडक्टर है हमारे पास, तो अगर हमने उसे नेगेटिव से जोड़-, जोड़ा हुआ है तो we will get a forward bias, अगर हमने उसे जोड़ा हुआ है पॉजिटिव से तो we will get a reverse bias. Okay, ठीक है, इतना हमने कल डिस्कस कर लिया था I think. इसके बाद अगर हम बात करें फॉरवर्ड बायस में, तो फॉरवर्ड बायस में कैसे करेंगे कनेक्शन, तो ये हमारा मेटल है और ये हमारा सेमीकंडक्टर है। जब हमने इसको ज्वाइन किया तो क्या फ़र्क पड़ रहा है इसके बैंड बेंडिंग पे, ये जो बैंड बेंडिंग है इस पे क्या फ़र्क पड़ रहा है, तो हम देख पा रहे हैं कि ये जो है ये रिड्यूस हो रहा है बाय the external voltage जितना भी हमने अप्लाई किया है, we external जितना भी अप्लाई किया हमने, उससे क्या हो रहा है हमारा बैंड बेंडिंग जो है वो रिड्यूस हो रहा है ये, है ना। हमने देखा था आ, कल कि जो हमारा बैंड बेंडिंग है वो क्या है हमारा ई we not है, है ना, प्लस हमारा ये भी है E F minus sorry E C minus E F भी है, हमने ये देखा था यहाँ पे, है ना। This is this was the complete Schottky barrier. तो शॉटकी बैरियर जो है उसमें जो है रिड्यूस हो रहा है ये, okay, this is being reduced, ठीक है। तो ये रिड्यूस कितना हो रहा है, जितना हम एक्सटर्नल वोल्टेज अप्लाई कर रहे हैं, ये this is case of forward bias, ये ध्यान रखना। ये फॉरवर्ड बायस में क्या हो रहा है कि हमारा बैंड बेंडिंग रिड्यूस हो रहा है, ये ये जो हमारा हाइट है ये कम हो रहा है यहाँ से, ओके। अगर हम बात करें रिवर्स बायस का, तो रिवर्स बायस में क्या होगा कि it will improve become larger, जो हाइट है वो और हायर हो जाएगा by the factor of plus V external, है ना। जितना हम एक्सटर्नल वोल्टेज अप्लाई करेंगे फॉरवर्ड सॉरी रिवर्स बायस में, उतना ही हमारा जो हाइट है वो और इंक्रीज होगा, ठीक है। इसमें किसी को डाउट? ओके, then अगर बात करें हम आईवी कैरेक्टरिस्टिक्स का कि शॉटकी जंक्शन का कैसे वर्क करता है, तो मोर और लेस ये जो सिंपल डायोड हमने देखा था उस जैसे ही वर्क करेगा, लेकिन इसमें जो नी वोल्टेज है वो बहुत कम होता है, ऑलमोस्ट point two point three volt होता है इसमें, ठीक है। क्योंकि हमने एक साइड में मेटल यूज़ किया हुआ है, एक साइड में हमने यूज़ किया हुआ है सेमीकंडक्टर, तो इसमें जो नी वोल्टेज होगा will be much lesser as compare to the normal P junction diode, ठीक है, ओके। और इसमें जो रिवर्स वोल्टेज मिलेगा मुझे वो भी जो है माइक्रो एम्पियर में मिलेगा, ठीक है। यहाँ तो कोई डाउट किसी को? Okay, next is ohmic junction. इसको थोड़ा देख लेते हैं कि ये क्या होता है ओमिक जंक्शन, ठीक है। तो ओमिक जंक्शन में हमने देखा कि अगर सेमीकंडक्टर का जो वर्क फंक्शन है वो हायर होगा तो जो जंक्शन फॉर्म होगा that will be known as ohmic junction, okay. अब जैसे हमने शॉटकी जंक्शन के लिए ड्रॉ किया था एनर्जी बैंड डायग्राम, वैसे भी हम इसके लिए भी ड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है। इसमें हम देखेंगे कि जो बैंड बेंडिंग है वो क्या होगा, उसका जस्ट उल्टा होगा, है ना, क्योंकि हमने उसमें देखा था कि उसमें जो बैंड बेंडिंग था वो क्या था, ऐसा था, इसमें क्या होगा, ऐसा होगा, ओके, ओमिक जंक्शन में, ठीक है।
इतना क्लियर आप लोगों को? ओके, अब इसमें क्या है कि क्योंकि सेमीकंडक्टर का वर्क फंक्शन हायर है तो क्या होगा, इलेक्ट्रॉन्स जो है मेटल से जो है आएगा आ, हमारे सेमीकंडक्टर में। उसमें क्या हो रहा था कि हमारा एन टाइप सेमीकंडक्टर से जा रहा था मेटल में, यहाँ पे जस्ट उल्टा होगा, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन जो है it will move from the metal to the empty states in the conduction band. Okay, ऐसा होने से क्या होगा कि there will be an accumulation region. अब यहाँ पे क्या होगा कि वहाँ पे क्या बन रहा था, यहाँ पे this was basically a depletion region. ये क्या था हमारा, this was basically a depletion region जो हमने यहाँ पे देखा था, है ना। This was, ये यहाँ पे डिप्लीट हो रहा था क्योंकि हमने क्या किया था कि एन टाइप से, क्योंकि एन टाइप का वर्क फंक्शन कम था तो यहाँ से वो जा रहा था मेटल में, यहाँ पे फॉर्म हो रहा था डिप्लीशन रीजन। लेकिन इस केस में क्या हो रहा है, क्योंकि हमने यहाँ पे वर्क फंक्शन जो सेमीकंडक्टर यूज किया है that is lesser, sorry higher than the work function of metal. अब इस केस में क्या होगा कि मेटल से जो इलेक्ट्रॉन्स है वो इसमें होगा, इसमें आएगा सेमीकंडक्टर में। तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे अब, अब एक्यूमुलेट होगा, यहाँ पे डिप्लीट नहीं होगा, अब यहाँ पे एक्यूमुलेट होगा कैरियर्स, तो उसको बोलते हैं हम एक्यूमुलेशन रीजन बोलते हैं उसको, क्योंकि वहाँ पे एक्यूमुलेट हो रहा है, वहाँ पे इकट्ठा हो रहा है, ठीक है, तो उसको बोलते हैं हम एक्यूमुलेशन रीजन बोलते हैं। अब क्योंकि वहाँ पे इकट्ठा हो रहा है तो क्या होगा कि उसका कनेक्टिविटी जो है that will be higher than the semiconductor. ये समझ में आया आप लोगों को या नहीं समझ में आया कि अगर हमारा, जैसे यहाँ पे हम देख रहे हैं कि क्योंकि मेटल से सेमीकंडक्टर में आ रहा है इलेक्ट्रॉन्स, तो यहाँ पे जो है, यहाँ पे इस, ये जो हमारा रीजन है, है ना, ये जो रीजन है हमारा, this is basically accumulation region. तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स का जो यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन होगा बहुत डेंस होगा as compare to the semiconductor. Semiconductor की जो कनेक्टिविटी है उसके मुकाबले जो हमारा सरफेस है वहाँ पे कनेक्टिविटी बहुत हाई होगा, जहाँ पे हमारा एक्यूमुलेशन हो रहा है वहाँ पे। इतना क्लियर है आप लोगों को या इसमें कोई डाउट है? जहाँ भी डाउट हो पूछ लेना। ये समझ में, इस, इस डायग्राम में कुछ कंफ्यूजन है, कुछ डाउट है तो पूछ सकते हो आप लोग। ओके ओके ठीक है। तो इस तरह से ओमिक जंक्शन फॉर्म होता है। अब जो है ओमिक जंक्शन जो फॉर्म हो गया, तो अब हम इससे क्या चीज समझ सकते हैं। अब इसमें क्या होता है, इसमें दो तरह से बिहेव करता है ये।
ठीक है। अब इसमें क्या हो रहा है बेसिकली कि करंट फ्लो जो है वो क्या हो रहा है, मेटल से आ रहा है सेमीकंडक्टर में। तो यहाँ पे दो चीज होगा, यहाँ पे या तो हीट जनरेट होगा या फिर हीट एब्जॉर्ब होगा, क्योंकि ये जस्ट एक रेजिस्टेंस से काम कर रहा है। It is just working as a resistor, है ना, बोथ फॉरवर्ड डायरेक्शन में और रिवर्स डायरेक्शन में, दोनों डायरेक्शन में काम करेगा ये। तो ये जो आ, हमारा जंक्शन है, it is just working as a resistor. अब रेजिस्टर अगर वर्क कर रहा है तो it can work both as a heat absorbing और हीट डिसिपेटिंग डिवाइस। मतलब यह हीट को जनरेट भी कर सकता है और हीट को ऑब्जर्व भी कर सकता है। ठीक है, समझ में आया ये चीज़? तो हम इसको किस तरह से कौन सा मेटल यूज कर रहे हैं उस पर डिपेंड करता है कि ये हीट जनरेट कर रहा है या ऑब्जर्व कर रहा है। उसको बोलते हैं हम पेल्टियर इफेक्ट बोलते हैं उसको। ठीक है, जब भी हम दो जंक्शन को यूज करते हैं जो जिसमें कि dissimilar metals use material use हुआ है और वहाँ पे अगर हीट जनरेट हो रहा है या या एब्जॉर्ब हो रहा है, that is known as Peltier effect. Okay, तो इसमें एन टाइप और पी टाइप दोनों ही सेमीकंडक्टर we can use. ठीक है, ठीक है। अब इसमें अगर करंट फ्लो जैसे कि एक एक एक, एक साइड से होगा तो वो हमेशा हीट को ऑब्जर्व करेगा, और दूसरे एंड पे होगा तो वो हीट को रिलीज करेगा। ठीक है, ये क्लियर है, है ना? तो this ohmic junction behave just as a resistor connecting both forward and reverse bias. Okay, okay, then next is special diodes. अब हम, हम नेक्स्ट टॉपिक जो है जिसमें कि हम डिफरेंट टाइप्स ऑफ डायोड्स को हम लर्न करेंगे। uh, ये डिफरेंट डायोड्स हैं जिसमें कि टनल डायोड है, वैरेक्टर डायोड है, शॉटकी डायोड है। शॉटकी डायोड जो हमने अभी लर्न किया है उसी पे बेस्ड जो हमने डायोड बनाया, जो डायोड यूज करते हैं उसको बोलते हैं Schottky diode. Then we have photo diodes, photo detectors, LEDs and solar cells. इसमें से बहुत का नाम आपने सुना भी होगा, ठीक है, आ, कुछ यूज़ भी किया होगा आप लोगों ने, हो सकता है जैसे कि एलईडी है आपने यूज़ किया हुआ होगा, है ना, सोलर सेल्स हैं जो आपने देखा है, फोटो डायोड्स हैं जो आपने हो सकता है यूज़ किया हो अगर आपने कुछ प्रोजेक्ट बनाया है तो। ओके, फोटो डिटेक्टर्स हैं, ये हो सकता है कि आपने यूज़ किया होगा। तो आ, इस सब की वर्किंग के बारे में हम समझेंगे कि ये कैसे वर्क करता है, ठीक है, और इसके सिम्बॉल्स क्या क्या होते हैं वो हम अभी लर्न करने वाले हैं इस सेक्शन में, जो हमारा नेक्स्ट सेक्शन स्टार्ट हो रहा है, that is special diodes. Okay, तो फर्स्ट है उसमें टनल डायोड। तो हम ये लर्न करते हैं कि टनल डायोड क्या होता है। ओके, अब टनल डायोड का सिंबल जो है हमने यहाँ पे दिखा, मैंने दिखा रखा है, कुछ कुछ इस तरह का होता है। डायोड का सिंबल जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि आपको मैंने बताया था कि एक सिंपल डायोड जो है जंक्शन डायोड है, तो उसमें ये एक इस तरह का सिंबल होता है। ठीक है, अगर ये जेनर डायोड है तो जेनर डायोड का सिंबल कुछ इस तरह का होगा, इसमें कि सिंपल डायोड है और इसमें ये कुछ इस तरह का है, जेड बना हुआ। तो ये हो जाएगा हमारा जेनर डायोड, ठीक है। Now tunnel diode में क्या है कि सिंपल डायोड है, उसमें हमने ऐसे बनाया हुआ है, यहाँ से ये कुछ इस तरह का निकला हुआ है, है ना। तो ये सब ध्यान ध्यान रखो कि इसका सिंबल क्या होता है। ये हमारा हो गया टनल डायोड, ओके। इसमें कि दोनों ही एंड एक ही डायरेक्शन में है, इस डायरेक्शन में निकला हुआ है, ओके। Now tunnel diode का वर्किंग क्या है, तो हमने मैंने आप लोगों को एक टॉपिक पढ़ाया था जिसमें मैंने बताया था कि एक टनलिंग इफेक्ट होता है जेनर डायोड में। अगर आप लोगों को याद होगा कि जेनर डायोड में मैंने आप लोगों को बताया था कि there is a event known as tunnelling event, tunnelling effect. किसी को याद है? एनीवन? कि टनलिंग इफेक्ट मैंने क्या बताया था वहां पे? एनीवन? आप लोग आंसर आंसर दिया करो, आप लोग कुछ भी आ, नहीं पता है तो बता दिया करो, या फिर पता है तो बताया करो।
सर नहीं पता।
देखो सही गलत यहाँ पे आप गलत भी बताओगे तो कोई ज्यादा इफेक्ट नहीं पड़ने पड़ने वाला है, है ना। मेन है कि आप अपना ओपिनियन रख रहे हो यहाँ पे, आपके माइंड में क्या चल रहा है वो बता रहे हो, तो ही मैं समझ पाऊंगा कि आ, आपका क्या इम्प्रूवमेंट हो रहा है। क्योंकि देखो ये ऑनलाइन लेक्चर है, ये ऑफलाइन तो है नहीं क्लास में कि सबका मैं फेस देख पाऊंगा कि आ, कौन कितना समझ रहा है, है ना। ऑनलाइन में आप लोगों को आ, मतलब अपने ओपिनियन को शेयर करना पड़ेगा ताकि मैं समझ पाऊँ कि मतलब आप लोग को समझ में आ रहा है या कोई डाउट है या क्या है। तो टनल डायोड, ये जेनर डायोड में मैंने आप लोगों को बताया था कि टनलिंग इफेक्ट होता है, जिसके थ्रू ही जेनर इफेक्ट होता है। वहाँ पे जो जेनर ब्रेकडाउन होता है, जब मैंने बताया था आप लोगों को, तो जेनर ब्रेकडाउन में क्या होता है कि बेसिकली टनलिंग इफेक्ट होता है, ओके। अब वो टनलिंग इफेक्ट मैंने आप लोगों को क्या, क्या बताया था कि जब हम डोपिंग बहुत हाई कर देते हैं तो क्या होता है वहाँ पे, जैसे कि मैं अगर एक यहाँ पे बताऊं तो ये एक मान लो कि एक जंक्शन है, है ना, और यहाँ पे सॉरी ये अगर जंक्शन है तो मैं बताया था कि दो तरह से इसको हम डोपिंग करते हैं। एक होता है वेरी लेस डोपिंग, एक होता है वेरी हाई डोपिंग। जहाँ पे हम बात करेंगे, मैंने आप लोगों को बताया था कि अगर P पे प्लस लगा हुआ है तो इसको बोलेंगे हम वेरी हाई डोपिंग, या फिर N पे प्लस लगा हुआ है तो इसको बोलेंगे हम वेरी हाई डोपिंग बोलेंगे। इतने जल्दी कौन आ गया?
अभिषेक, आपको जल्दी नहीं आ गया आज? ओके, तो मैं आप लोगों को बताया था कि एक होता है कॉन्सेप्ट वेरी हाई डोपिंग का, ठीक है। तो जब हम बहुत हाई डोपिंग करते हैं तो डिप्लेशन विड्थ का थिकनेस जो है बहुत कम हो जाता है। अच्छा, इसमें किसी को डाउट है कि अगर हम डोपिंग हाई करेंगे तो इसका थिकनेस कम हो जाएगा, क्यों हो जाएगा? एनीवन, कौन बताएगा मुझे कि इसका थिकनेस कम क्यों होगा? अगर डोपिंग लेस है तो we will have this much width, जो हमारा डिप्लेशन विड्थ का, डिप्लेशन चैनल का विड्थ है मान लो कि this much है, और अगर मैं डोपिंग, ये this is for the case of very less doping या नॉर्मल डोपिंग, और अगर हम डोपिंग हाई कर दिया तो हमारा विड्थ इतना हो जाता है। ऐसा क्यों होता है? एनीवन, कोई बता पाएगा ये चीज़, इसका आंसर?
No sir.
मैंने बताया था आप लोगों को एग्जांपल लेके।
सर पेयरिंग ज़्यादा हो जाती होगी।
क्या क्या?
इलेक्ट्रॉन और होल की पेयरिंग ज़्यादा हो जाती होगी।
आ, अगर आपको याद होगा तो मैंने एक एग्जांपल लिया था, एक हॉल का एग्जांपल लिया था मैंने, अगर आप लोगों को याद होगा तो, कि अगर एक हॉल है और इस हॉल में मान लो कि थाउजेंड पर्सन हैं।
इलेक्ट्रॉन्स के बीच की डिस्टेंस कम हो जाती है।
हाँ हाँ, देखो मैं एक बार फिर समझा रहा हूँ, समझना इस चीज़ को कि इसका डिप्लेशन विड्थ जो है बहुत कम क्यों हो जाता है। कि अगर मान लो एक हॉल है और इस हॉल में मान लो कि थाउजेंड पर्सन हैं, या मान लो अभी पहले हंड्रेड है, ठीक है, हंड्रेड पर्सन है और वो इक्वल डिस्टेंस पे स्पेस, उनका जो स्पेसिंग है वो इक्वल स्पेसिंग है, ठीक है। और उसमें से यहाँ पे मान लो कि यहाँ गेट बना हुआ है, इस गेट से हमने टेन लोगों को निकाल दिया तो क्या होगा, इतना स्पेस खाली हो जाएगा ऑलमोस्ट, है ना, क्योंकि हंड्रेड है तो इसका वन टेंथ जो है, मान लो ये अगर इसका वन टेंथ है ये खाली हो जाएगा। लेकिन मान लो कि अगर इसी हॉल में वन थाउजेंड पर्सन है और फिर इसमें से हम वही टेन निकाल रहे हैं, जब हंड्रेड था तो हमने टेन निकाला तो इतना खाली हो गया, अब अगर वन थाउजेंड है तो ऑब्वियसली क्या होगा, इसके बीच का स्पेसिंग बहुत कम हो जाएगा। अब वन थाउजेंड में से अगर हम टेन निकाल रहे हैं तो क्या होगा, वन थाउजेंड का टेन परसेंट जो है कितना होगा, वन थाउजेंड का टेन परसेंट बहुत कम होगा, ऑलमोस्ट मान लो कि ये है, तो इतना स्पेस खाली होगा। ये समझ में आया आप लोगों को? इसमें कोई डाउट है तो बताओ। ये जो मैंने दिया है, लिया है एक example analogy, is it clear to all?
Yes sir.
इसमें इसमें किसी को डाउट कि अगर एक हॉल है, उस हॉल में अगर हंड्रेड है तो हंड्रेड में अगर मैं टेन निकाल लिया तो इतना स्पेस खाली हो जाएगा, है ना, इतना स्पेस खाली हो जाएगा। लेकिन अगर इसी हॉल में मान लो कि वन थाउजेंड है और उसमें से हम टेन निकाल रहे हैं तो कितना खाली होगा, बहुत कम खाली होगा। अब मैंने बताया था आप लोगों को कि ये जो जंक्शन यहाँ फॉर्म हो रहा है और यहाँ पे एक depletion width depletion region form हो रहा है और इक्विलिब्रियम पे आके क्या आ रहा है कि यहाँ पे स्टॉप हो रहा है वो। मान लो कि अगर ये हमारा नॉर्मल पीएन डायोड था जिसमें कि हमारा जंक्शन ऐसा फॉर्म हुआ, तो ये यहाँ पे आके स्टॉप हो गया। यहाँ पे आके स्टॉप क्यों हुआ ये? क्योंकि यहाँ पे आयंस फॉर्म हो गया है ना, और यहाँ पे ऑलमोस्ट पॉइंट सेवन वोल्ट का जो है हमारे पास बन गया बैरियर। अगर आप लोगों को पता हो तो इस तरह का कुछ बनता है बैरियर, है ना। ये जो बैरियर है ये this is, ये जो हाइट है this is almost point seven volt. तो इलेक्ट्रॉन्स अब यहाँ से यहाँ पहुँचने में उसको क्या, अब इतना एनर्जी नहीं है उसके पास कि वो यहाँ से यहाँ पहुँच पाए, तो उसके लिए उसको कितना लेना पड़ेगा, उसके लिए कोई एक्सटर्नल सप्लाई देना पड़ेगा। यहाँ पे एक्सटर्नल सप्लाई देंगे तभी जाके वो इलेक्ट्रॉन्स यहाँ से यहाँ पहुँच पाएगा, क्योंकि वो यहाँ से यहाँ नहीं पहुँच पा रहा है तो यहाँ पे क्या, यहाँ पे रुक गया वो। अब ये जो एनर्जी उसको मिल, ये जो इतना आयंस यहाँ पे इकट्ठा हो गए और इत-, इतना एनर्जी यहाँ पे पॉइंट सेवन वोल्ट का एनर्जी यहाँ पे पोटेंशियल जो यहाँ पे डेवलप हो गया, तो उसके लिए जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स और होल्स को रिकम्बाइन करना है that is fix, वो फिक्स्ड है, उसमें कुछ नहीं हो रहा है, भले ही हम डोपिंग कम करें ज़्यादा करें। तो जैसे मैंने यहाँ पे आपको दिया था एग्जांपल कि टेन इलेक्ट्रॉन्स जो है, टेन, टेन पीपल यहाँ से मूव कर रहा है, तो यहाँ भी वो फिक्स है। तो यहाँ पे मान लो कि यहाँ पे हंड्रेड इलेक्ट्रॉन्स और होल पेयर करेगा तो पॉइंट सेवन वोल्ट का एक पोटेंशियल बैरियर बन जाएगा, तो, तो that is fixed, less doping हो या हाई डोपिंग हो। तो जब लेस डोपिंग था तो इतना जगह खाली हो गया हंड्रेड के लिए, लेकिन जब बहुत हाई डोपिंग है तो बस इतना ही जगह खाली हुआ। ठीक है, ये समझ में आ रहा है आप लोगों को? तो इसीलिए क्या हो रहा है कि हाँ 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 बोलो बोलो,
सर पर सर एक क्वेश्चन है। सर जैसे हाई डोपिंग रहेगी तो जो एन टाइप में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बढ़ेंगे तो वो भी तो एक दूसरे को रिपेल करेंगे सर, तो उससे डिप्लेशन विड्थ की साइज नहीं बढ़ेगी।
नहीं समझ में आया, फिर से बोलो एक बार।
सर जैसे डोपिंग की मात्रा ज़्यादा बढ़ाएँगे सर तो कैरियर कंसंट्रेशन भी बढ़ेगी,
हम्म हम्म बिल्कुल।
तो सर जो number of electron sir N type में अगर ज़्यादा होंगे तो कूलॉम लॉ के अकॉर्डिंग सर वो भी तो एक दूसरे को रिपेल करेंगे, तो उसका कुछ इफेक्ट नहीं पड़ेगा इस पे डिप्लेशन विड्थ में?
किसको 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 रिपेल करेंगे, किसको रिपेल करेंगे?
सर इलेक्ट्रॉन और इलेक्ट्रॉन एक दूसरे को sir equal charge sir repel करते हैं ना।
नहीं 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 देखो, आ, पहले ये समझो यहाँ पे कि यहाँ पे हमने इलेक्ट्रॉन को डोपिंग किया है, ये पहले इंट्रिंसिक था, हमने यहाँ पे डोपिंग किया। अब डोपिंग जैसे कि मेटल है, तो मेटल में कितना होता है electron, almost ten power twenty five के आसपास होता है, ठीक है।
तो उसमें को, कोई रिपेल करता है क्या? नहीं, वो रिपेल कब करेगा? जब वो बहुत पास आ जाएगा। लेकिन इलेक्ट्रॉन का जो साइज़ है वो इतना कम है, वो कितने में एंगस्ट्रॉम में होता है वो। वो एंगस्ट्रॉम में होता है। है ना? समझ में आ रहा है ये चीज़? तो जब वो वो एक पास में आएगा तो रिपेल करेगा।
Yes sir.
तो रिपेल करने का मतलब क्या होता है कि दोनों, दो इलेक्ट्रॉन आपस में चिपकेगा नहीं। वो एक Equal distance बना के रखेगा, जितना उसको डिस्टेंस बनाना है।
Yes sir.
है ना? समझ में आ रहा है ये चीज़?
Yes sir.
हाँ तो उसमें कोई रिपल्सन यहाँ पे काम नहीं करेगा अभी। ठीक है?
ठीक है ओके.
ये क्लियर हुआ? और यहाँ पे हम डोपिंग कर रहे हैं, वो डोपिंग करना है कितना? Ten power fourteen, ten power seventeen, ऐसे हम डोपिंग कर रहे हैं। जो हम डो, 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 डोपिंग कर रहे हैं यहाँ पे, जिसको बोलते हैं हम हाई डोपिंग, वो ये है, this is high doping. ठीक है, जबकि मेटल में कितना होता है? Ten power twenty five, ten power twenty eight ऐसा होता है। ठीक है, तो इससे बहुत कम है ये। ओके, ये डाउट क्लियर हुआ? इसमें कोई doubt?
Yes sir.
Okay okay, तो ये चीज़ क्लियर हुआ आप लोगों को कि डोपिंग हम अगर हाई कर रहे हैं तो हमारा डिप्रेशन विड्थ का जो थिकनेस है वो कम होता है। Is this concept clear now to all, या फिर भूल जाओगे
Yes sir.
कि अगर डोपिंग हम कम कर रहे हैं तो हमारा डिप्रेशन विड्थ का थिकनेस जो है वो ज़्यादा होगा, और अगर हम डोपिंग हम ज़्यादा कर रहे हैं तो डिप्रेशन विड्थ का थिकनेस कम होगा। ठीक है, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, ये अगर मालूम नहीं है तो बहुत डिफिकल्ट होगा आगे समझने में, क्योंकि ये इसका हम आगे बहुत यूज करने वाले हैं। ठीक है, इसमें एक और चीज़ आएगा आगे हम देखने वाले हैं कि अगर डोपिंग डिसिमिलर है, मतलब कि अगर पी टाइप में पी टाइप में डोपिंग कम है और एन टाइप में डोपिंग ज़्यादा है, मान लो कि यहाँ पे पी है और यहाँ पे एन प्लस है, ये भी हम आगे देखने वाले हैं। तो इसमें क्या होगा कि यहाँ पे डिप्रेशन विड्थ ज़्यादा होगा और इधर डिप्रेशन विड्थ कम होगा, है ना। अगर यहाँ पे एन प्लस है, यहाँ पी है, मतलब कि यहाँ पे डोपिंग ज़्यादा है, यहाँ पे डोपिंग कम है, तो पी साइड में डिप्रेशन विड्थ का थिकनेस ज़्यादा होगा और एन साइड में कम होगा। तो ये भी आ, हम आगे यूज करने वाले हैं, इसलिए मैंने बताया कि इसको समझ लो अच्छे से। ओके, तो जब हमने डोपिंग यहाँ पे कम कर दिया, सॉरी डोपिंग ज़्यादा कर दिया, तो क्या हुआ, डिप्रेशन विड्थ का थिकनेस बहुत कम हो गया। तो इसका जब कम हो गया, आ, जो है नॉर्मल नॉर्मल अगर सेमीकंडक्टर है तो उससे ऑलमोस्ट वन अपॉन हंड्रेड कम हो जाता है, ये जो थिकनेस है हंड्रेड टाइम्स कम हो जाता है। ठीक है, तो उससे क्या होता है कि जो हमारा चैनल है वो बहुत आ, कम हो गया। मैंने आप लोगों को बताया था इस तरह से कि अगर इस तरह का हमारा पास तो ये जो विड्थ है, ये विड्थ क्या है, बहुत कम हो गया ये। नॉर्मल में क्या होता है, नॉर्मल में वो में वो ऐसा विड्थ होता है, ये हमारा विड्थ है। तो इसको यहाँ जो इलेक्ट्रॉन्स है वो इधर नहीं आ सकता है, वो इधर पास नहीं कर सकता है। लेकिन अब यहाँ पे क्या हो गया कि ये विड्थ इतना कम हो गया है कि इलेक्ट्रॉन्स जो है डायरेक्टली यहाँ से यहाँ पर आ जाएगा, यहाँ पे एक टनल फॉर्म हो जाएगा, it will make a tunnel, और उससे क्या होगा कि इसमें करंट का फ्लो स्टार्ट हो जाएगा। समझ में आ रहा है ये चीज़? ये क्लियर है आप लोगों को? तो वही मैंने यहाँ पे लिख के आप लोगों को, आप लोगों के लिए लिख दिया है मैंने यहाँ पे कि in this thin depletion region though through which many carriers can tunnel rather than attempt to surmount, मतलब कि वो डिप्लेशन बैरियर को क्रॉस नहीं करेगा, वो क्या करेगा, जस्ट टनल हो जाएगा इलेक्ट्रॉन वहां से, ठीक है, जिससे कि एक हाई करंट फ्लो होता है। ओके, उसको बोलते हैं हम पंचिंग थ्रू बोलते हैं, इस इफेक्ट को जो हम बोलते हैं वो बोलते हैं पंचिंग थ्रू। ओके, अब इसका एप्लीकेशन क्या होता है कि इस डिवाइस को ऑन करना या ऑफ करने में टाइम जो है बहुत कम लगता है। That means जो स्विचिंग टाइम है वो बहुत कम होता है इसमें as compare to normal P N diode, ठीक है। तो इसमें नैनो सेकेंड्स या पिको सेकेंड्स का स्विचिंग होता है इसमें, जिससे कि इसका एप्लीकेशन जो है जहाँ पे हमें बहुत ही हाई स्पीड का एप्लीकेशन चाहिए वहाँ पे इसका एप्लीकेशन हम करते हैं, ठीक है। जहाँ में हमें बहुत हाई स्पीड पे या हाई फ्रिक्वेंसी के सिग्नल को यूज करना है तो वहाँ पे हम ये क्या यूज करेंगे, टनल डायोड यूज करेंगे, जिससे कि हमारा जो स्विचिंग हो बहुत फास्ट हो। क्लियर? इतना क्लियर है? अब ये जो है ये इसका वी आई कर्व है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, अब ये जो कर्व है आपका नॉर्मल डायोड जो है उसका कर्व ऐसा होता है जो आपने देखा था, लेकिन इसका कर्व जो है कुछ इस तरह का हो रहा है, बहुत ही डिफरेंट है। ऐसा क्यों होता है ये कर्व कि जब आ, हमने ये एक यहाँ पे दिख रहा होगा आपके, यहाँ पे एक पीक, ये पीक दिख रहा है, एक पीक ये है और ये एक वैली है, इसको वैली बोलते हैं, इसको पीक बोलते हैं, और इसके बाद ये नॉर्मल कर्व है। अब ये कैसे हो रहा है कि जब हमने डायोड को, ये हमारा डायोड है जो कि हमारा टनल डायोड है, इसको हमने फॉरवर्ड बायस किया, तो अब क्या होगा, क्योंकि इसका डिप्लेशन विड्थ बहुत कम है, है ना। इसका डिप्लेशन विड्थ क्या है, बहुत कम है। तो अब क्या होगा कि जैसे ही हमने यहाँ पोटेंशियल अप्लाई किया तो क्या होगा, टनलिंग इफेक्ट हुआ, यहाँ से इलेक्ट्रॉन जो है टर्न कर गया, यहाँ पे डायरेक्टली आ गया, है ना। इलेक्ट्रॉन्स जो है वो ये पाथ फॉलो नहीं कर रहा है, वो यहाँ से नहीं जा रहा है, वो क्या हो रहा है कि यहाँ से टनलिंग हो रहा है ये इलेक्ट्रॉन्स। अब टनलिंग हो रहा है तो क्या होगा, बहुत हाई करंट फ्लो कर रहा है। तो इसलिए यहाँ पे दिख रहा है कि जैसे ही हमने हल्का सा वोल्टेज अप्लाई किया तो क्या हो गया, इलेक्ट्रॉन्स टनल कर गया, तो ये टनलिंग इफेक्ट कारण हो रहा है, बहुत हाई करंट फ्लो हुआ। अब जब उसके बाद हम और आगे हम वोल्टेज अप्लाई करेंगे तो क्या होगा कि अब इलेक्ट्रॉन्स जो है यहाँ से आना कम हो जाएगा उसका धीरे धीरे। अब इस यहाँ से इलेक्ट्रॉन्स आना यहाँ पे धीरे धीरे कम हो जाएगा। ऐसा क्यों होता है, अगर मैं आपको समझाऊं ऐसा ऐसा क्यों होता है, समझना है इस चीज़ को अच्छे से। ये हमारा पी साइड है, ये हमारा एन साइड है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है देखो, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स हैं, है ना। अब इलेक्ट्रॉन्स क्या हो रहा है, यहाँ से डायरेक्टली यहाँ पे आ रहा है सीधे, ओके। इस चीज को समझना सभी। अब ये यहाँ से डायरेक्टली आ रहा है। अब अगर हमने वोल्टेज इंक्रीज किया, अब क्या होगा, वोल्टेज इंक्रीज करने से क्या होगा कि ये विड्थ जो है, ये जो हाइट है, ये हाइट कम होगा, ये जो हाइट है ये हाइट कम होगा। इसमें किसी को डाउट? अगर हमने एक्स्ट्रा वोल्टेज अप्लाई किया तो क्या होगा, ये हाइट कम होगा। अब ये हाइट कम होगा तो क्या होगा, ये जो पहले यहाँ पे था अब ये कहाँ मूव करेगा, अब ये ऊपर मूव हो जाएगा, अब ये यहाँ पे आ जाएगा। अब यहाँ पे आ गया तो यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो क्या होगा, अब इसको सीधे यहाँ पे नहीं मिल रहा है वैलेंस बैंड, है ना, उसको ज़्यादा एफर्ट लगाना पड़ रहा है यहाँ पे आने के लिए। तो क्या होगा, कैरियर्स कम आएगा इधर। हमने और वोल्टेज इंक्रीज किया, हमने मान लो कि और वोल्टेज इंक्रीज किया तो अब यह जो है ये यहाँ पे आ गया। अब यहाँ पे आ गया तो अब ये यहाँ से अब बिल्कुल बहुत कम करंट फ्लो हो पाएगा यहाँ से टर्निंग के थ्रू। ये जो करंट हो रहा है ये ये क्यों हो रहा है, टर्निंग के थ्रू हो रहा है। तो क्या होगा कि मैक्सिमम पीक तक आएगा ये, जब ये यहाँ पे था तो मैक्सिमम करंट फ्लो हो रहा है, है ना। उससे पहले हो सकता है कि ये यहाँ पे हो तो, तो थोड़ा सा करंट फ्लो हो रहा था, इसको हमने और इंक्रीज किया, वोल्टेज इंक्रीज किया, मैक्सिमम करंट फ्लो हुआ, उसको और इंक्रीज किया तो ये, ये इधर मूव कर रहा है, है ना। तो क्या हो गया, हमारा करंट का फ्लो धीरे धीरे कम हो रहा है, तो इसीलिए हमारा जो करंट है वो कम हो रहा है। हम वोल्टेज को इंक्रीज कर रहे हैं और करंट कम हो रहा है।
मेरा सेंटेंस में ध्यान देना कि हम वोल्टेज को इंक्रीज कर रहे हैं और करंट कम हो रहा है, ठीक है, और होते होते ये मैक्सिमम यहाँ तक पहुँच जाएगा। अब अगर हम और हम वोल्टेज अप्लाई करेंगे तो क्या होगा कि अब इलेक्ट्रॉन्स यहाँ से, यहाँ से इस होके फ्लो होने लगेगा, जो हमारा नॉर्मल कर्व है वो, जो कि हमारा नॉर्मल डायोड में होता है, वो इलेक्ट्रॉन्स यहाँ से ऐसे करके फ्लो होने लगेगा फिर, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन्स जो नॉर्मल हमारा कर्व था उसको फॉलो करेगा। तो ये हो गया नॉर्मल कर्व। समझ में आया ये चीज़ या समझ में नहीं आया? टनल डायोड का इफेक्ट समझ में आया आप लोगों को? अब ये जो रीजन है, इस रीजन को बोलते हैं हम नेगेटिव रेजिस्टेंस रीजन बोलते हैं इसको। It is known as negative resistance region. Negative resistance क्यों बोलते हैं? क्योंकि हम जनरली क्या होता है, रेजिस्टेंस क्या होता है कि अगर हम वोल्टेज इंक्रीज कर रहे हैं तो करंट हमारा इंक्रीज होना चाहिए, है ना। अगर हम वोल्टेज इंक्रीज कर रहे हैं तो current should increase, Ohm's law अगर सबको याद होगा तो। बट यहाँ पे क्या हो रहा है कि हम वोल्टेज को इंक्रीज कर रहे हैं और करंट डिक्रीज हो रहा है। एक सेकेंड, सॉरी, एक कॉल आ गया था इंपॉर्टेंट। ओके, तो यहाँ पे इसको बोलते हैं नेगेटिव रेजिस्टेंस, क्योंकि हमने वोल्टेज इंक्रीज कर रहे हैं और करंट डिक्रीज हो रहा है यहाँ पे। अब ये जो एप्लीकेशन, ये जो चीज़ है, ये बहुत इंपॉर्टेंट फेनोमेना है। एक बार तो हमने वोल्टेज को इंक्रीज किया तो करंट इंक्रीज हुआ, फिर हमने वोल्टेज को इंक्रीज किया तो करंट डिक्रीज हुआ। तो इसका यूज हम कर सकते हैं for generating waves, sine wave या कोसाइन वेव या डिफरेंट वेव्स, जहाँ पे हमें ऑसिलेशन चाहिए। तो जहाँ पे हमें ऑसिलेशन चाहिए तो हम वहाँ पे ऐसा हम कर सकते हैं कि हम बैक एंड फोर्थ वोल्टेज को कम ज़्यादा करेंगे तो करंट हमारा कम ज़्यादा होगा, है ना। डीसी वोल्टेज को अगर हमने कम ज़्यादा किया तो उससे क्या होगा, हमारा करंट जो है वो कम ज़्यादा होगा, है ना। तो हमारा जो ऑसिलेशन होता है वो यही होता है कि हमारा करंट ज़्यादा है फिर कम हुआ, फिर ज़्यादा है फिर कम हुआ, सेम चीज़ को रिपीट करते हैं। तो इसका एप्लीकेशन वहाँ भी हो जाता है जहाँ पे हम, हमें ऑसिलेशन चाहिए। तो टनल डायोड का एक तो एप्लीकेशन है जहाँ पे हमें बहुत हाई स्पीड स्विचिंग चाहिए, वहाँ यूज़ करते हैं इसका, या फिर जहाँ पे हमें ऑसिलेशन चाहिए। तो इसमें दो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं कि पीक और वैली। तो we peak पे आई पीक होगा और we valley पे आई वैली होगा। ओके, इसमें किसी को डाउट? सबको समझ में आया? Is it clear to all?
ओके, तो इसमें जो मोस्ट फ्रिक्वेंटली हम जो मटेरियल यूज करते हैं वो जर्मेनियम यूज करते हैं या फिर गैलियम आर्सेनाइड यूज करते हैं। अब यहाँ पे IP versus IV, I peak versus I valley जो है बहुत इंपॉर्टेंट रेशियो है जो कि हमें यूज करना होता है। जर्मेनियम के लिए जो बेसिकली है ये टेन is to one है और गैलियम आर्सेनाइड के लिए ये ट्वेंटी is to one होता है, ठीक है। तो ये हमारा टनल डायोड था। इसमें किसी को डाउट? इसमें किसी को डाउट अभी तक? Now next is varactor diode. Varactor diode जो है बेसिकली इसका डिफरेंट नेम्स हैं, इसको वैरेक्टर ही बोलते हैं। वैरेक्टर जो है एक शॉर्ट फॉर्म है, बेसिकली वेरिएबल कैपेसिटर का शॉर्ट फॉर्म है वैरेक्टर, वेरिएबल कैपेसिटर। तो एक, एक नाम उसका वैरेक्टर है, या फिर वेरिएबल कैपेसिटर मतलब वेरी कैप भी बोलते हैं इसको, या फिर वीवीसी बोलते हैं, वोल्टेज वेरिएबल कैपेसिटेंस भी बोलते हैं इसको, ठीक है, या फिर ट्यूनिंग कैपेसिटर बोलते हैं इसको। तो ये सब इसी के नाम है, वेरी कैप, वीवीसी या फिर ट्यूनिंग कैपेसिटर हो गया, तो ये सब इसी का नाम है। ओके, जिसमें कि हम वोल्टेज डिपेंडेंट वेरिएबल कैपेसिटर बनाते हैं, ठीक है। अब इसमें बेसिकली हम जो हमारा जंक्शन कैपेसिटेंस होता है, हमने जो लर्न किया था, ठीक है, डिफ्यूजन कैपेसिटेंस जो हमने लर्न किया था, है ना, या फिर transition capacitance, we have learn that junction capacitance is of two types, है ना, एक होता है डिफ्यूजन कैपेसिटेंस, एक होता है ट्रांजिशन कैपेसिटेंस, ठीक है। तो उसी को हम यहाँ पे देखेंगे कि उसी को यूज करते हैं हम यहाँ पे, उसका यूज करके हम एक डायोड बनाते हैं जिसका कि कैपेसिटेंस वैरी कर सकता है। ओके, अब कैपेसिटर बनाने का यूज क्या हुआ, एप्लीकेशन क्या हुआ? अब देखो, जब भी हम आईसी बनाते हैं तो हम चाहते हैं कि जितने भी इंडक्टर है या कैपेसिटर है वो सब हम आईसी पे बना पाए। अब जो हम नॉर्मल कैपेसिटर यूज करते हैं जिसमें कि हम मेटल प्लेट लेते हैं, बीच में डालते हैं, इंसुलेटर डालते हैं उसमें मिका वगैरह, तो उससे क्या होता है, हमारा कैपेसिटर बहुत बल्कि हो जाता है, बहुत बड़ा हो जाता है हमारा कैपेसिटर। तो उसको हम चाहेंगे आईसी में डालना तो वो बहुत मुश्किल है। तो इसीलिए हम आईसी में जो है, अगर आईसी हम यूज कर रहे हैं तो वहाँ पे हम जंक्शन कैपेसिटेंस का यूज करते हैं, या फिर या वैरेक्टर डायोड यूज करेंगे, या फिर आगे जाके आप देखोगे कि मॉसफेट का हम यूज करते हैं as a capacitance, MOS capacitance, ठीक है। तो ये जो है इसका जो ऑपरेटिंग मोड्स है वो डिपेंड करता है जिसमें कि हमारा जो जंक्शन कैपेसिटेंस है वो कैसे वर्क कर रहा है। तो उसके लिए हमें पता है कि जो ट्रांजिशन कैपेसिटेंस होता है वो क्या होता है, उसका formula epsilon A upon W D. वहाँ पे डब्ल्यू डी क्या है हमारा जंक्शन विड्थ है, जो डिप्रेशन विड्थ है वो डब्ल्यू डी है, ये एप्सिलॉन है, ये होता है परमिटिविटी होता है ये, ठीक है, और ए क्या है, जंक्शन एरिया है। तो इससे हम निकाल सकते हैं कि उसमें कितना कैपेसिटेंस है।
ओके, अब इसमें क्या होता है कि बेसिकली हम डिप्रेशन विड्थ का जो जो डिप्रेशन विड्थ है उसका हम वेरी करके हम उसका कैपेसिटेंस वेरी कर सकते हैं। कि अगर डिप्रेशन विड्थ हम इंक्रीज करेंगे तो हमारा कैपेसिटेंस जो है वो क्या होगा, डिक्रीज होगा। अगर हम डिप्रेशन विड्थ को डिक्रीज कर रहे हैं तो कैपेसिटेंस जो है हमारा क्या होगा, इंक्रीज होगा। ठीक है, इसमें कोई डाउट किसी को? ओके, अब ये तो हो गया कि नॉर्मल जो हमारा विदाउट अप्लाइंग एनी बायस है। अगर हम बायस अप्लाई करेंगे तो क्या होगा, तो उससे क्या होगा कि हमारा जो डिप्रेशन विड्थ है वो बायस डिपेंडेंट होगा कि हम कितना उसको कम ज़्यादा कर रहे हैं। ठीक है, तो अगर हम रिवर्स बायस अप्लाई करेंगे, ठीक है, तो as reverse potential increases the width of depression is sorry, हाँ, अगर बायस इंक्रीज करेंगे तो विड्थ जो है वो इंक्रीज करेगा, लेकिन जो हमारा कैपेसिटेंस है वो रिड्यूस होगा। ठीक है, तो अगर हम उसका देखें फॉर्मूला, तो हमारा फॉर्मूला इस तरह का हो जाता है, C T equals to K times V T plus V R. V T जो है हमारा क्या है, नी पोटेंशियल है, और we are क्या है हमारा रिवर्स पोटेंशियल है। ठीक है, और एन जो है ये बेसिकली जंक्शन पे डिपेंड करता है कि वो जंक्शन किस तरह का है। एल वाई जंक्शन है तो हाफ होगा, और डिफ्यूज जंक्शन है तो वन बाई थ्री होता है वो। और के जो है, के है कि हमने कौन सा मटेरियल यूज किया है उस पर डिपेंड करता है हमारा के। ठीक है, तो के जो है हमारा बेसिकली प्रोसेस पैरामीटर है, और K upon V T plus V R times N होता है। तो इस तरीके से हम कैपेसिटेंस निकाल सकते हैं वैरेक्टर डायोड में। Okay, any doubt till now? इसके बाद इसका अगर हम देखें तो वी आई कर्व जो है कुछ इस तरह का होता है हमारा वी आई कर्व। ये अगर आपको याद होगा तो कुछ इस तरह का कर्व था हमारा वी आई कर्व, जिसमें कि ये फॉरवर्ड वोल्टेज था, वी अप था, और ये हमारा रिवर्स वोल्टेज था we are, है ना, अगर याद होगा आप लोगों को। तो ये हमारा बेसिकली कैपेसिटेंस था हमारा, कि वोल्टेज को चेंज करेंगे तो कैपेसिटेंस पे क्या फर्क पड़ेगा। तो अगर फॉरवर्ड वोल्टेज वोल्टेज को हम इंक्रीज कर रहे हैं तो हमारा डिप्रेशन विड्थ बहुत कम हो रहा है, तो हमारे कुछ इस तरह का कर्व मिलेगा यहाँ पे, कैपेसिटेंस बहुत इंक्रीज हो जाएगा। अगर हम रिवर्स वोल्टेज अप्लाई कर रहे हैं तो हमारा कैपेसिटेंस जो है जीरो पे मैक्सिमम होगा और धीरे धीरे क्या होगा, हमारा कम होते जाएगा कैपेसिटेंस। तो ये हमारा वी आई कर्व था, सॉरी वी सी कर्व था, वोल्टेज वर्सेस कैपेसिटेंस कर्व था ये। जो हमने जब जंक्शन कैपेसिटेंस लर्न किया था तो हमने ये कर्व देखा था वहाँ पे, है ना। अब यहाँ पे क्योंकि हम इसको बेसिकली इसको रिवर्स बायस में यूज करते हैं तो इसका जो कर्व है कुछ इस तरह का हो जाएगा कर्व, इसमें कि जीरो पे हमारा ये सी जीरो है, है ना, एटी पिकोफैराड मिल रहा है हमें। और जैसे जैसे हम reverse bias reverse bias voltage increase करते जाएँगे नेगेटिव में, दिस is reverse voltage, जैसे जैसे नेगेटिव में इंक्रीज करते जाएँगे वैसे वैसे हमारा ये कम होता जाएगा। And this is the symbol of वैरेक्टर डायोड, इसमें कि एक डायोड है और उसके साथ हमने एक कैपेसिटर लगा दिया, तो ये बन गया हमारा वैरेक्टर डायोड या वेरी कैप। ठीक है, यहाँ तो कोई डाउट किसी को? एनीवन? समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है समझ में आप लोगों को? समझ में आ रहा है या समझ में नहीं आया? इतना क्लियर है आप लोगों को? Okay, next is Schottky diode, जो कि हमने ऑलरेडी लर्न किया हुआ है शॉटकी जंक्शन क्या होता है, तो उसी पे बेस्ड ये शॉटकी डायोड है। अब इसका सिंबल जो है वो कुछ इस तरह का होता है, यहाँ पे एस टाइप का होता है, स्ट्रेट में एक डायोड है, सिंपल पर डायोड बनाएंगे और फिर क्या होगा इसमें कुछ इस तरह का हम बनाएंगे, तो ये बन जाएगा हमारा शॉटकी डायोड। ओके, अब इसका और भी डिफरेंट नेम है, जैसे कि शॉटकी बैरियर डायोड बोलते हैं इसको, ये शॉर्ट सरफेस बैरियर बोलते हैं, या फिर हॉट कैरियर डायोड भी बोलते हैं इसको, है ना। हॉट कैरियर डायोड या फिर शॉटकी डायोड या फिर शॉटकी बैरियर डायोड या सरफेस बैरियर डायोड बोलते हैं। ये डिफरेंट नेम है इसका। इसे हम generally N type silicon use करते हैं, ठीक है। नॉर्मली पी टाइप का भी यूज कर सकते हैं हम, ठीक है। और जो मेटल है वो बेसिकली मोलिब्डेनम यूज़ करते हैं, या फिर प्लेटिनम यूज़ करते हैं, या फिर क्रोम या फिर टंगस्टन यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ये हमारा सेमीकंडक्टर है और ये हमारा बेसिकली मेटल हम जो यूज़ करते हैं वो है, जो भी मेटल यहाँ पे यूज़ करें। और then यहाँ पे जो गोल्ड लीफ मेटल कॉन्टैक्ट है, जहाँ जहाँ से हम गोल्ड का वायर यूज लेंगे वो है ये। तो इस तरीके से हमारा एक शॉटकी डायोड बनता है और ये उसका सिंबल है। ओके, अब ये इसका यूज़ क्या होता है बेसिकली, अगर हम शॉटकी डायोड यूज़ कर रहे हैं तो इसका यूज़ क्या है? अब क्योंकि इसमें एक मेटल है और सेमीकंडक्टर है, तो ये क्या होगा, ये बहुत फास्ट होगा। फास्ट मतलब क्या हो गया कि इसका जो रिस्पॉन्स टाइम है वो बहुत फास्ट होगा। तो इसका एक एप्लीकेशन हो सकता है कि हम इसको बहुत ही यहाँ पे हाई फ्रिक्वेंसी पे यूज़ करना हो तो वहाँ इसका यूज़ कर सकते हैं हम। इसके साथ साथ क्या होता है कि इसका यूज हम वहाँ भी करते हैं जहाँ पे हमें वोल्टेज टू करंट या फिर current to voltage AC to DC converter use करते हैं तो वहाँ पे इसका यूज़ कर सकते हैं। या फिर इसका और भी बहुत यूज़ होता है जहाँ पे भी हम हमें हाई स्पीड चाहिए, हाई फ्रिक्वेंसी चाहिए, तो जैसे कि डिफेंस इक्विपमेंट्स हो गया या फिर कम्युनिकेशन इक्विपमेंट्स हो गया, जहाँ पे हम हमें हाई स्पीड चाहिए तो वहाँ पे हम इसका यूज़ कर सकते हैं शॉटकी डायोड का। ओके, इसका जो वी आई कर्व है हमने देखा ही था कि वी आई कर्व क्या होता है कि जो हमारा नॉर्मल डायोड है वो सही होता है, है ना, लेकिन इसमें क्या होता है ये ऑलमोस्ट पॉइंट टू पॉइंट थ्री के आसपास होगा। जो इसका नई वोल्टेज है वो पॉइंट टू पॉइंट थ्री के आसपास होगा। यहाँ पे देखो ये वी आई कर्व है हमारा शॉटकी डायोड का, तो इसमें देख रहे हैं कि इसका जो ये शॉटकी डायोड है हमारा नॉर्मल डायोड है, तो नॉर्मल डायोड में और शॉटकी डायोड में क्या अंतर पड़ता है वो यहाँ पे आपको दिख जाएगा। शॉटकी डायोड में ये पॉइंट थ्री वोल्ट पे आ रहा है, ये पॉइंट सेवन वोल्ट आता है, और जो रिवर्स वोल्टेज है, रिवर्स करंट है, वो भी हमें यहाँ पे ज़्यादा मिलता है in the case of Schottky diode. और यहाँ पे ब्रेकडाउन भी जो है वो थोड़ा जल्दी हो जाएगा। ठीक है ना। इसका एप्लीकेशंस क्या क्या है, जिसमें मैंने बताया आपको कि आ, इसका जो एप्लीकेशंस हैं वो जहाँ पे हाई फ्रिक्वेंसी हमें चाहिए या फिर क्विक रिस्पॉन्स टाइम चाहिए तो वहाँ इसका यूज़ करेंगे। इसके बाद इसमें जहाँ पे हमें लोअर नॉइज मार्जिन चाहिए, नॉइज फिगर होता है कि कितने नॉइज को हम सप्रेस कर सकते हैं, ठीक है, तो वहाँ भी इसका यूज़ करते हैं। ठीक है, इसके बाद इसका जो एप्लीकेशन है वो low voltage to high current power supply जो है उसमें भी इसका यूज़ करते हैं, जैसे कि एसी टू डीसी कन्वर्टर्स हैं वहाँ इसका यूज़ कर सकते हैं, या फिर रडार सिस्टम हो गया, शॉटकी लॉजिक हो गया कंप्यूटर्स के लिए, या मिक्सर्स हो गया, या फिर कम्युनिकेशन सिस्टम में इसका यूज़ करते हैं, इंस्ट्रूमेंटेशन में इसका यूज़ करते हैं, या फिर एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्टर्स हैं उसमें भी इसका यूज़ करते हैं। तो बहुत वास्ट एप्लीकेशन है इसका शॉटकी डायोड का। ओके, कोई डाउट किसी को? एनीवन हैविंग एनी डाउट? तो हमने आज तीन डिफरेंट तरह का डायोड देख लिया, टनल डायोड देख लिया, वैरेक्टर डायोड देख लिया और शॉटकी डायोड देख लिया। अब जो नेक्स्ट बचा है वो हम करेंगे नेक्स्ट क्लास में। और किसी का कोई डाउट है तो पूछ सकता है। If anyone is having any doubt then he or she can ask, or else we will meet in next lecture.